BigScreen में आपका स्वागत है। हिंदी सिनेमा में काफ़ी पहले से ही प्यार की कहानियां सबसे ज़्यादा पर्दे पर दिखाई जाती रही हैं, जिसकी वजह से फिल्म में रोमांटिक सीन भी फिल्माए जाते हैं। ये सीन पर्दे पर देखने में जितने आसान और रोमांटिक लगते हैं, असलियत में कई बार इस वजह से एक्टर और एक्ट्रेस की हालत ख़राब हो जाती है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि स्टार्स kissing सीन या किसी भी तरह का इंटीमेट सीन देने के लिए तैयार नहीं होते। bollywood में ही नहीं बल्कि हॉलीवुड में भी कई बार एक्टर एक्ट्रेस अपने को स्टार को kiss करने या फिर उनके साथ इंटीमेट होने से सहज महसूस नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें ये सीन करने पड़ते हैं। आज हम आपको अपनी इस वीडियो में bollywood और हॉलीवुड के उन स्टार्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके लिए ऑनस्क्रीन kiss करना लोहे के चने चबाने जैसा रहा। अगर बात हॉलीवुड की करें तो फिल्म हैरी पॉटर की फ्रेंचाइजी में एमा वॉटसन और रूपर्ट ग्रिंट की kissing सीन दिखाया गया। ये सीन पर्दे पर जितना केमिस्ट्री फुल लगता है, असलियत में इसे करना दोनों ही स्टार्स के लिए बेहद मुश्किल रहा था। एमा वॉटसन और रूपर्ट ग्रिंट दोनों का ही कहना है कि ये सीन करने में उन्हें काफ़ी मुश्किलात आई थी। फिल्म हसीन दिलरुबा में तापसी पन्नू, विक्रांत मेसी और हर्षवर्धन राणे ने साथ में काम किया। इस फिल्म में भी जब इंटीमेट सीन फिल्माए गए थे तो हर्षवर्धन और विक्रांत दोनों ही असहज हो गए थे। तापसी के मुताबिक इंटीमेट सीन के दौरान दोनों ही एक्टर असहज होने के साथ ही डरे हुए भी थे। कार्तिक आर्यन ने प्यार का पंचनामा जैसी फिल्म करने के बाद कांची में साइज रोल किया था, लेकिन इस फिल्म में कार्तिक को kissing सीन देने थे। फिल्म में उनके अपोजिट एक्ट्रेस मिष्टी थी। फिल्म में kissing सीन करने में कार्तिक की हालत खराब हो गई थी। पूरे सैंतीस रिटेक लेने के बाद सीन फाइनल हो पाया था। Hollywood film Fifty Shades of Grey में डकोटा जॉनसन और जेमी डॉर्नन के बीच जबरदस्त केमिस्ट्री दिखाई गई थी। इस फिल्म में दोनों के बीच की केमिस्ट्री की खूब चर्चा भी हुई थी, लेकिन इस फिल्म में इंटीमेट सीन और kissing सीन करना दोनों के लिए काफ़ी मुश्किल था। bollywood फिल्म मटरू की बिजली का मंडोला में एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा और इमरान खान के बीच kissing सीन दिखाया गया था। इस सीन को करते समय एक्टर इमरान खान काफ़ी असहज हो गए थे। इस बारे में इमरान का कहना था कि ये काफ़ी अजीब होता है कि आप एक ऐसे इंसान को kiss कर रहे हैं जिसके साथ आप रोमांटिक रूप से नहीं जुड़े हैं। सो गाइस, क्या कहना है आपको इन kissing सीन्स के लिए, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए BigScreen.